1-1-2014 को stock price थी और index था 1-1-2020 को stock price थी और index था 23 March 2020 को जब Nifty lowest point पर था तब stock price थी और index था और current price है और index है यही figure चार्ट में देखते हैं अगर हमें Nifty के मुकाबले बहुत ज्यादा कमाई करनी है तो हमारे stock में चार बाते होनी चाहिए 1. लंबी अउदी में share price बढ़ती रहनी चाहिए 2. जब मार्केट में बड़ी गिरावट आती है तो हमारा stock ज्यादा नहीं गिरना चाहिए Nifty के मुकाबले 3. जैसे ही मार्केट रिकवर होती है हमारा stock तेजी से रिकवर भी करना चाहिए Nifty के मुकाबले 4. हमारा share अपने sector का top share होना चाहिए इस वीडियो में हम देखेंगे कि हमारा share Nifty से better है या नहीं यानि कि पहले 3 points इस वीडियो में देखे जाएंगे अगर आपको sector का top share चुनना है तो उस वीडियो की link डिस्क्रिप्शन में दी गई है 1.1.2014 को 1 लाग रुपए इस share में इन्वेस्ट किये 6 साल बाद 1 जानिवरी 2020 को इस share में इन्वेस्ट किये हूँ एक लाग रुपए हो गए मार्च में इस investment की value हो गई और current share investment की value है 1.1.2014 के दिन एक लाग रुपए Nifty 50 shares में इन्वेस्ट किये 6 साल बाद 1.1.2020 के दिन Nifty 50 में इन्वेस्ट किये हूँ एक लाग रुपए हो गए मार्च 2020 में इस investment की value हो गई और current Nifty 50 investment की value है शेर में appreciation ज्यादा हुआ है इसलिए first point share ने जीत लिया है second point share ने जीता third point Nifty ने जीता overall share जीता यही एक लाग रुपए की अगर हमने 8% interest से fix deposit की होती तो आज उसकी value हो गई होती FD के 8% के मुकाबले Nifty ने कितने percentage का return दिया यह share ने कितने percentage का return दिया winner है आज अगर किसी को एक लाग रुपीज इन्वेस्ट करने है तो वो क्या करे यह stock में इन्वेस्ट करे Nifty 50 stocks में इन्वेस्ट करे या FD में इन्वेस्ट करे यह share के और Nifty के annualized return percentage हमने देखे है वही return percentage अगर भविश्य में भी continue होंगे तो एक साल के बाद क्या होगा करे वह बाद करेए झाल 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 Thank you. झाल